हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे UPPCS में 2012 से 2023 तक के आए मिसेलेनियस के सारे प्रश्न। इसमें आपका इकोनॉमिक्स भी इंक्लूड है और पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है। और आज का लेक्चर इस सीरीज का सेट नंबर सिक्स है। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे। निम्न में से किसके द्वारा मानव विकास सूचकांक सर्वप्रथम विकसित किया गया? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा यूएनडीपी द्वारा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में कौन लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आय की विषमता। निम्नलिखित में कौन लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है? तो आय की विषमता, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित करों में से कौन सा कर ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाता है? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा स्थानीय मेलों पर कर। बाकी जो आपका बिक्री कर है और भू राजस्व कर है, इसे लगाया जाता है राज्य सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में निम्नलिखित पांच पंचवर्षीय योजनाओं में किसका मुख्य उद्देश्य संपोषणीय वृद्धि था? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा बारहवीं पंचवर्षीय योजना। भारत में निम्नलिखित पांच वर्षीय योजनाओं में किसका मुख्य ध्येय संपोषणीय वृद्धि था? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा बारहवीं। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना था इसका मुख्य विषय क्या था? तेज, अधिक समावेशी और सतत विकास। जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना था इसका मुख्य विषय क्या था? तेज, अधिक समावेशी और सतत विकास। और विकास दर लक्ष्य कितना रखा गया था बारहवीं बारहवीं पंचवर्षीय योजना में आठ परसेंट। और जो ग्यारहवीं ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना थी 2007 से 2012 तक, इसका मुख्य विषय क्या था? तेज और अधिक समावेशी विकास। और इसमें 9 परसेंट विकास दर के लक्ष्य के मुकाबले 8 परसेंट की विकास दर हासिल की थी। कौन सी योजना में? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में नगरीय क्षेत्रों में बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए निम्नलिखित में से कौन सी समिति गठित की गई थी? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा हाशिम समिति। भारत में नगरीय क्षेत्रों में बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए निम्नलिखित में से कौन सी समिति गठित की गई थी? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा हाशिम समिति। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। वैश्विक गांव की संकल्पना का विकास आधारित है तो परिवहन एवं संचार का विकास से, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। वैश्विक गांव की संकल्पना का विकास आधारित है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, परिवहन एवं संचार का विकास। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नांकित में कौन भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, योजना आयोग, जो अब क्या बन गया है, नीति आयोग। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित राज्यों में कौन सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर है? तो महाराष्ट्र है, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। महाराष्ट्र के बाद यूपी है, यूपी के बाद मध्य प्रदेश है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, भारत में प्रत्यक्ष कर कोड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आयकर से, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। भारत में प्रत्यक्ष कर कोड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, आयकर से। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी इंडेक्स निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? हेल्थ, स्वास्थ्य से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी, एबीसी इंडेक्स निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, स्वास्थ्य से। और एबीसी का मतलब क्या हुआ? Achievement of babies and children index. ABC index का मतलब क्या हुआ? Achievements of babies and children index. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण एनएफएचएस 2015-16 के अनुसार वर्तमान में भारत की कुल प्रजनन दर क्या है? तो जब ये क्वेश्चन पूछा गया था तो ये आपका था, उस समय आपका आंसर था 2.2, उस समय आपका आंसर था 2.2। लेकिन हम लोग यहाँ पे देखेंगे एनएफएचएस राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 5 2019 से 21, तो इसमें जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। तो एनएफएचएस 5 के अनुसार जो टोटल फर्टिलिटी रेट है कितना है? Two point two, two point zero, overall two है। शहरी क्षेत्र में कितना है? 1.6 है। ग्रामीण क्षेत्र में कितना है? 2.1 है। और जो रिप्लेसमेंट लेवल ऑफ फर्टिलिटी है ये कितना आपका है, फिक्स होता है 2.1 है। जो आपका टोटल फर्टिलिटी रेट है 2.0 है, जो कि रिप्लेसमेंट लेवल ऑफ फर्टिलिटी से नीचे है, कम है, ये याद रखना है। इसके अलावा बिहार का कितना है TFR total fertility rate 2.98 या अप्रॉक्स 3 बोल सकते हैं। यूपी का कितना है 2.35 है। और उत्तर प्रदेश का टारगेट है कि 2026 तक कितना करना है 2.1 और 2030 तक करना है 1.7। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको याद रखने हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में किसमें ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंगानुपात न्यूनतम है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, हरियाणा। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक और पॉइंट याद रखना है, N F H S N F H S five के अनुसार यूपी में जो शिशु लिंगानुपात है कितना है? 941 है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। 2023 2024 की थीम क्या है? 2024 की थीम क्या है? Leave no one behind, count everyone. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग के अनुसार विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत शहरी क्षेत्रों में निवास करता है? तो एक रिपोर्ट आया हुआ था, revision of world urbanisation prospects 2018, इसके अकॉर्डिंग 55, 55.3 है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और यूएन हैबिटेट की यूएन हैबिटेट की वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2022 में 56.2% शहरी क्षेत्रों में निवासी था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में से किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, श्रावस्ती। और सबसे ज़्यादा है कानपुर नगर में, सबसे ज़्यादा कानपुर नगर में कितना है? 75.1%। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। 14 जून से 15 जुलाई 2018 तक रूस में आयोजित फीफा विश्व कप में कुल कितनी टीमों ने भाग लिया? तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे 2024 की, ठीक है, 2018 से कोई मतलब नहीं है। तो 2022 की बात करेंगे और 2026 की बात करेंगे। तो 2026 आपका होने वाला है कनाडा, मैक्सिको, यूएसए में। और जो फीफा 2022 हुआ था कहाँ पे हुआ था? कतर में हुआ था। 32 टीमों ने भाग लिया था। फाइनल किसने जीता? अर्जेंटीना ने जीता। किसको हराया? फ्रांस को हराया, फ्रांस को हराया। और कौन से स्टेडियम में हुआ था? तो लुसैल स्टेडियम, ये भी याद रखना है, कौन से स्टेडियम में हुआ था? लुसैल स्टेडियम में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। संयुक्त राष्ट्र के संयुक्त राष्ट्र के ई गवर्नमेंट सूचकांक 2018 के अनुसार भारत का कौन सा स्थान है? तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे 2022 को, ठीक है, 2012 से कोई मतलब नहीं है, 2018 से कोई मतलब नहीं है, 2022 का हम लोग देखेंगे। तो इंडिया की रैंक है 105, इंडिया का स्कोर कितना है? 0.5883 है, डेनमार्क टॉप पे है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
वैश्विक वैश्विक शांति सूचकांक 2018 के अनुसार विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो हमें 2018 से मतलब नहीं है, हम यहाँ पे देखेंगे 2024। तो 2024 आपका अठारहवां एडिशन था। अच्छा, जारी कौन करता है जो वैश्विक शांति सूचकांक है? तो institute for economics and peace. Bharat की रैंक कितनी है 2024 में? तो 116, 100 भारत की रैंक है 116। भारत का स्कोर क्या है? तो भारत का स्कोर है 2.319। और अगर साउथ एशिया में केवल बात करें तो भारत की रैंक है फिफ्थ और ओवरऑल 116। टॉप पे कौन सा देश है? टॉप पे है आपका आइसलैंड, आइसलैंड टॉप पे है। सबसे नीचे यमन है, एक सौ तिरसठ रैंक है। पाकिस्तान की रैंक कितनी है? 140 और भूटान 21। तो साउथ एशिया में भूटान आपका टॉप पे है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पंद्रहवा प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी 2019 में किस शहर में आयोजित होगा? तो हमें 2019 से कोई मतलब नहीं है, हम लोग यहाँ पे देखेंगे 2023 कौन से नंबर का था? सत्रहवें नंबर का था, सत्रहवा, ठीक है। 2015 के बाद हर एक दो साल पे होता है। तो जो सत्रहवा प्रवासी भारतीय दिवस था ये आपका कहाँ पे हुआ? इंदौर में हुआ। जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देखेंगे। और इसकी थीम क्या थी? Diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न में से किसने वर्ष 2018 के मैग्सेसे पुरस्कार जीता? तो भारत वाटवानी और सोनम वांगचुक। लेकिन हम लोग यहाँ पे बात करेंगे 2024 की, ठीक है। तो 2024 में किसने जीता है? कर्मा फुंतसो भूटान की है, कर्मा फुंतसो भूटान की है। गुयेन गुयेन थी नगोक फुओंग वियतनाम की है, थोड़ा अजीब सा नाम है। फरवीजा फरहान इंडोनेशिया की है। मियाजाकी हायायो ये जापान के है। और रूरल डॉक्टर्स मूवमेंट ये थाईलैंड, थाईलैंड का है। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 किसने जीता है? कर्मा फुंतसो भूटान की है। गुयेन थी नगोक फुओंग वियतनाम की, फरवीजा फरहान इंडोनेशिया, मियाजाकी हायायो जापान और रूरल डॉक्टर्स मूवमेंट थाईलैंड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। दसम ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2018 निम्नलिखित देशों में से किसमें आयोजित किया गया? तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे जो सोलहवां ब्रिक्स समिट होगा उसके बारे में। सोलहवां ब्रिक्स समिट कहाँ पे होगा? रूस में होगा। कब से कब तक? 22 से 24 अक्टूबर 2024। नए देश जो शामिल हुए हैं ब्रिक्स में कौन कौन से हैं? तो मिस्र है आपका, ईरान है, इथोपिया है, सऊदी अरब है और यूएई है। अर्जेंटीना भी शामिल होने वाला था तो अर्जेंटीना ने इनकार कर दिया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
नॉर्मन बोरलॉग को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो शांति के क्षेत्र में। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। 1970 में दिया गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसे जेवी नर्लिकर के अनुसार अभी तक विज्ञान नहीं माना जाता है? तो ज्योतिष को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ढिंग एक्सप्रेस क्या है? तो हिमा दास का मुंह बोला नाम। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। A brief history of time नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो स्टीफन हॉकिंग द्वारा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। A brief history of time नामक पुस्तक किसने लिखी है? स्टीफन, स्टीफन हॉकिंग। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक के लेखक कौन है? संजय बारू। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। संप्रेषण के प्रक्रम में अंतिम चरण है तो संचारक होता है, संदेश होता है, माध्यम होता है, कूट संकेतन होता है, संकेतवाचक होता है, प्रापक होता है और प्रतिपुष्टि होती है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, प्रतिपुष्टि। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा किसी कार्यस्थल में संप्रेषण की एक बाधा नहीं है? तो शोर है, पूर्वाग्रह है, अनुप-, अनुपयुक्त माध्यम भी है, सक्रिय सर्वर नहीं है, तो सहायक होता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पौधा एक वनस्पति जीवधारी है, ये आपका किसका उदाहरण है? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? पर-, पर्यायवाची परिभाषा का। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीयों का अमीर, गरीब, बुद्धिमान तथा मंद बुद्धिमान में विभाजन किसका उदाहरण है? तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा? मिश्रित विभाजन का। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का अंग नहीं है? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, जीवन मूल्य एवं दृष्टि। तो आप ऑप्शन से भी निकाल सकते हो इसका आंसर। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता सामाजिक रूप से वंचित व्यक्तियों के लिए उचित निर्णय लेने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो एम्पैथी, परानुभूति। ऑप्शन है आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किसी संगठन में अधिकारी तथा अधीनस्थों के मध्य नियमित अंतर्क्रिया का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यह प्रभावी निर्णय निर्माण को सुगम बनाती है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। उच्च अनुरूपता समूह में लिए गए अतार्किक निर्णय कहलाते हैं, तो समूह सोच। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निर्णय लेने की कौन सी पद्धति सर्वाधिक उपयोगी है? तो दृढ़ता परक एसर्टिव, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। लोहा एक सस्ती धातु है, ये किसका एग्जाम्पल है? तो आकस्मिक परिभाषा का। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कुर्सियों का टांग पिछला हिस्सा तथा सीट में विभाजन किसका उदाहरण है? तो ये तो आपका भौतिक विभाजन का है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, भौतिक विभाजन का। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कक्षागत संप्रेषण में सम्मिलित नहीं है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, अप्रत्यक्ष संप्रेषण। अप्रत्यक्ष संप्रेषण। निम्नलिखित में से कौन सा कक्षागत संप्रेषण में सम्मिलित नहीं है? तो अप्रत्यक्ष संप्रेषण। कक्षागत संप्रेषण क्या होता है? प्रत्यक्ष होता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किस उद्देश्य हेतु वृत्ताकार संचार सर्वाधिक उपयुक्त है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? सदस्य संतुष्टि, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। किस उद्देश्य हेतु वृत्ताकार संचार सर्वाधिक उपयुक्त है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, सदस्य संतुष्टि। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सुनने को सर्वाधिक अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, जो हम सुनते हैं उसका अर्थ निकालने में प्रयुक्त एक प्रक्रिया के रूप में। सुनने को सर्वाधिक अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, जो हम सुनते हैं उसका अर्थ निकालने में प्रयुक्त एक प्रक्रिया के रूप में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। प्रति, प्रतिक्रिया देने से आप क्या समझते हैं? तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, एक संदेश के प्रति अपनी समझ की पुष्टि करना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्षैतिज संप्रेषण का एक प्रकार है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, पार्श्विक संप्रेषण। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अधोलिखित में से कौन सा विकल्प शाब्दिक संवाद को इंगित करता है? तो प्रोफेसर शर्मा ने अपना व्याख्या व्याख्यान कक्षा में दिया। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाव भाव द्वारा संप्रेषण संबंधित है, तो काइनेसिक्स से ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण का एक रूप नहीं है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, मनोरंजक उपन्यास पढ़ना अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कुछ भाषाएं सीखने में कठिन होती है, संस्कृत एक भाषा है, अतएव संस्कृत सीखने में कठिन है, इसमें निहित तर्क दोष है, तो अव्याप्त मध्यम पद, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के आकलन हेतु प्राचल के रूप में प्रयुक्त नहीं होता है? तो आराम, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ योजना है, दूसरी तरफ दूसरी तरफ उसका उद्देश्य है। तो उदय जो है विद्युत वितरण करने वाली कंपनियों का वित्त पोषण सही है आपका ये। तो हृदय जो है विरासत वाले शहरों का संरक्षण एवं पुनर्जीवन, ये भी सही है। अमृत आपका है शहरों में मूलभूत संरचना सुधार और स्वच्छ भारत मिशन शुद्ध पेयजल, ये गलत है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जो कि आज का आखिरी क्वेश्चन है। निम्न योजनाओं पर विचार कीजिए तथा उन्हें आरंभ होने के काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। प्रधानमंत्री जन धन योजना, ये आपका आया था 28 अगस्त 2014। Digital gender atlas for advancing girls education in India 9 मार्च 2015। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015 और मुद्रा बैंक योजना 8 अप्रैल 2015। तो कैसे अरेंज करेंगे? सबसे पहले पहला, फिर आपका दूसरा मार्च में है, फिर आपका है चौथा अप्रैल में है, सबसे आखिरी में प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015। तो 1 2 4 दिन कौन से ऑप्शन में है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 1 2 4 दिन। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel Pratik IQ current affair को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।